नमस्कार दोस्तों, क्या आप बिल्कुल रेडी हैं न्यू टेक्नोलॉजी के लिए जो कि आपको और ज़्यादा पर्सनलाइज 5G कनेक्टिविटी प्रोवाइड करवाए, आने वाले टाइम में आपको 6G टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करवाए, क्योंकि अब आपको बहुत जल्दी 5G enable laptop market में देखने के लिए मिलने वाले हैं। क्योंकि जिस तरीके से ट्रायल चल रहे हैं और जिस तरीके से ट्रायल को सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया गया है, वहाँ पे दिखाई देता है कि हाँ, जल्दी अब मार्केट में धमाका मचाने वाले हैं 5G enable आपको लैपटॉप। लेकिन इसमें किस तरीके से नई टेक्नोलॉजी यूज़ की जा रही है और कौन सी कंट्रियां अभी ट्रायल ले रही हैं, कौन सी कंपनियों ने पार्टिसिपेट कर रखा है और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट किस चीज़ की सबसे ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम थी जिसे शूट आउट कर लिया गया है। क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो कहीं ना कहीं आपको और पर्सनलाइज टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइड करवाना, कहीं ना कहीं इंटरनेट्स ऑफ थिंग डिवाइस जो कि हम कह सकते हैं कि लैपटॉप एक सबसे बड़ा एग्जांपल देखने के लिए मिलता है, तो वहाँ पे किस तरीके से आपको और ज़्यादा मल्टीपल कनेक्टिविटी प्रोवाइड करवाना और आपसे मल्टीपल तरीके से पैसे निकालना टेलीकॉम सेक्टर के लिए भी कहीं ना कहीं बड़ी बात होगी। क्योंकि यहाँ पे 5G कनेक्टिविटी और अच्छी तरीके से मिले और हर जगह मिले और तब आप मोबाइल का हॉटस्पॉट का यूज़ नहीं कर पा रहे तो वहाँ पे भी आप वर्क फ्रॉम होम करें या वर्क फ्रॉम ट्रैवल करें, फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, लेकिन कंपनी का काम होना चाहिए। तब आप जॉब कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, किसी भी काम के लिए वहाँ पे आपको इंटरनेट की रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ पे जो ट्रायल चल रहा है वो Ericsson, Microsoft मिलके और मेजर टेलीकॉम कंपनियाँ जो कि हमें SoftBank देखने के लिए मिलता है, T-Mobile देखने के लिए मिलता है और Telia Sweden देखने के लिए मिलता है, जो कि इनेबल 5G Windows 11 के लिए ही स्पेशल कंप्यूटर और जो फीचर्स हैं वो eSIM प्रोफाइल देखने के लिए मिलती है। लेकिन यहाँ पे स्विचिंग मैनेजमेंट जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि इंडिया में या बात करी जाए तो अलग-अलग कंट्रियों में भी प्रॉब्लम यही होती है कि किसी भी एक टेलीकॉम मतलब कंपनी का जो नेटवर्क है वो इतना परफेक्ट नहीं होता कि आपको हर जगह एक अच्छा 5G कनेक्टिविटी प्रोवाइड करवा सके। तो इसलिए यहाँ पे स्विचिंग मैनेजमेंट का वर्क किया जा रहा है, जिससे कि आपको तब आप लैपटॉप लें उसमें 5G कनेक्टिविटी मिले eSIM के द्वारा, लेकिन उसमें आपको स्विचिंग मैनेजमेंट भी मिलना चाहिए। क्योंकि इंडिया में ऑलरेडी आपको eSIM तो नहीं कह सकते, फिजिकल सिम डलती है जो कि जियो, जियो बुक प्रोवाइड करवाता है, जिसमें कि आपको 4G enable कनेक्टिविटी देखने के लिए मिलती है जियो के तरफ से, जिसमें कि आपको जियो बुक खरीदते हैं तो वहाँ पे आप मतलब इंडिविजुअल रिचार्ज करके एक अच्छी कनेक्टिविटी ले सकते हैं और अपना वर्क जो है वो कर सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, इसमें बहुत ज़्यादा लिमिटेड फीचर्स मिलते हैं, ना ये मतलब बात की जाए तो एप्पल का मैक बन पाया सही से और ना ये Microsoft का विंडो बन पाया अच्छी तरीके से। जियो का अपना ओएस देखने के लिए मिलता है और जियो का भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इसमें और वर्क करने की, जिससे कि आपको और अच्छी कनेक्टिविटी मिल सके। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि इंडिया में तब आप आते हैं टेलीकॉम सेक्टर के अंदर तो मैक्सिमम आपको जो रिचार्ज मिलते हैं वो आपको हो गए मतलब मैसेजिंग सर्विस के हो गए, कॉलिंग सर्विस हो गई, सब कुछ मिलते हैं। लेकिन अब टेलीकॉम सेक्टर को भी कुछ ना कुछ नया करना पड़ेगा, जिसमें कि आपको नंबर मिले ना मिले डजेंट मैटर, लेकिन इस तरीके से फैसिलिटी मिले कि उसमें आपको डेटा, क्योंकि मैक्सिमम जैसे कि WhatsApp की बात करें और आप मैसेजिंग जैसी सर्विस का भी यूज़ लैपटॉप में डायरेक्टली कर सकते हैं अपने मोबाइल नंबर को ही लेके। मैक्सिमम सारी ही जो सर्विस है वो आप अपने लैपटॉप में आज की डेट में एक्सेस कर सकते हैं। तो इंडिविजुअल में अपने मोबाइल का नंबर अलग अलग रखूं और लैपटॉप का नंबर अलग रखूं तो यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो अब पार्टिकुलर जो है सिर्फ डेटा के रिचार्ज होना चाहिए, जो कि लोग अपने लैपटॉप में या अलग अलग गैजेट में यूज़ कर रहे हैं, वो टेलीकॉम सेक्टर को पार्टिकुलर निकालना चाहिए। वो किस तरीके से एक्टिवेट होंगे, किस तरीके से होंगे, वो उनका खुद का मैनेजमेंट लेके आएंगे। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा Regular अपडेट के लिए, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है जिस तरीके से कंपनी ने कहा है कि उन्होंने सक्सेसफुल ही अपना डेमोन्स्ट्रेशन कंप्लीट कर लिया है, जो कि ऑटोमेटिक नेटवर्क स्विचिंग पे किया है, जिसमें कि जो मतलब अलग-अलग टेलीकॉम कंपनियां देखने के लिए मिलती है, क्योंकि ये जो टेस्ट चल रहा है वो तीन कंट्रियों के बीच में चल रहा है, जापान, यूनाइटेड स्टेट और स्वीडन के बीच में, जहां पे Telia Sweden देखने के लिए मिलता है, T-Mobile जो है वो आपको पार्टिकुलर यूनाइटेड स्टेट का देखने के लिए मिलता है, SoftBank आपको जापान का देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे जो एम्प्लॉयज़ थे जो टेस्ट कर रहे थे 5G Windows 11 PC laptop पे, तो ड्यूरिंग दी ट्रैवल वो स्कॉट होम पे न्यूयॉर्क में और सीटल में देखने मतलब ट्रैवल के दौरान उन्होंने, और टोक्यो यहाँ पे तब उन्होंने इतना लंबा सफ़र किया। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये जो मतलब लैपटॉप है जिस पे टेस्ट किए जा रहे हैं वो मल्टीपल eSIM प्रोफाइल के साथ आते हैं, मतलब तब कंट्रियाँ भी चेंज हो रही है, अब लॉन्ग ट्रैवल भी कर रहे हैं, तो वहाँ पे मल्टीपल प्रोफाइल वर्क कर रही हैं। और जहाँ पे जिस कंट्री का अच्छा टेलीकॉम सेक्टर में अच्छा टेलीकॉम नेटवर्क देखने के लिए मिलता है तो वहाँ से कनेक्टिविटी लेके मल्टीपल कंट्रियों में चल रहे हैं, लेकिन वर्क पे किसी तरीके का इफेक्ट नहीं पड़ रहा। और ये जो मतलब पूरा सेटअप है eSIM का वो Microsoft की तरफ से देखने के लिए मिलता है। तो मतलब यह है कि आप multi travel multi country travel भी कर रहे हैं तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए कि आपके इंटरनेट सर्विस जो है वो कंटिन्यू अच्छी तरीके से वर्क करना चाहिए। इसलिए यहाँ पे मल्टी ऑपरेटर्स का मेन रोल आता है कि तब आप कंट्री टू कंट्री ट्रैवल कर रहे हैं तो वहाँ पे भी किसी तरीके की प्रॉब्लम नहीं हो और फाइनली आपको एक अच्छी कनेक्टिविटी मिल सके, तो वो टेलीकॉम कंपनियाँ प्रोवाइड करवाएंगी, या Microsoft की तरफ से देखने के लिए मिलेगा, या एक पूरा पैकेज अलग से एंटरप्राइजेस की तरफ से देखने के लिए मिलेगा थर्ड पार्टी का, जो कि मल्टीपल कंट्रियों से जहाँ पे आप ट्रैवल करते हैं, जहाँ पे आपका मेनली मूवमेंट रहता है, तो वहाँ पे भी आपकी 5G कनेक्टिविटी, मतलब आप खरीद रहे हैं तो मैंने जियो की सिम ले ली तो अच्छा मैं यार दुबई जा रहा हूँ तो मैं इंटरनेट नहीं चला पाऊँगा, तो वहाँ की ऑलरेडी आप eSIM एक्टिवेट कर सकते हैं डिवाइस के अंदर और वहाँ का इंटरनेट भी यूज़ कर सकते हैं 5G लैपटॉप के अंदर। तो अब यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है कि कौन सी कंपनी सबसे पहले लेके आती है और किस तरीके से वो multi country connectivity eSIM provide करवाती है यूज़र को और क्या प्राइस रहेंगे, एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो भी रहेगा। लेकिन ये एक नया कॉन्सेप्ट है जिसमें कि अब multi country 5G enable device आपको देखने के लिए मिलने वाले हैं। मतलब 5G सिर्फ इंडिया में नहीं, अब आप बाहर के कंट्रियों के लिए भी सोच सकते हैं। ये वीडियो आपको अच्छी लगे Regular अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।